नेता तो पहले ही कहते थे बीजेपी वाले खास करके कहते हैं ये सारे पॉलिटिकल हैं और धीर-धीर करके एक-एक पार्टी में चले जाएंगे आम आदमी पार्टी ने आपको कैच कर लिया उद्धर हो चुड़ुनी साब ने कल अपनी पार्टी बना दी उन्होंने पहली कि खेती करनी चाहिए मुनाफ़ा बहुत होगा कि के यहां पर फीम के खेती करवनी शुरू कर दी जाए तो बहुत उन्हों कर सकता है तो इस अधर क्या सोच है यह किसान नेता वही किसानों की बात करते थे आफिम का पार्ट पड़ा रही है तो चडून जी को व्यक्ति कर जानता हूं मेरी खाल में इतने नसे के करीब तो नहीं थे लेकिन काफी टाइम से तीन-चार महीने से मैं भी उनसे दूर हूँ तो हो सकता है कि इस पिरिड के दोरान उनका कुछ ऐसा तालूक राओ लेकिन मैं यह बोलना चाहूंगा अगर उ फिरी के नाव पर वो सब को नी दे रहें आहने दो जतना में वाड के जकर में और पैसा किसका एक डैकस बैर कैरो आली कि यहां से वोने यह बने माले लोग ए रिक हैपको न Digital जाएज है क्योंकि आप पतरकारी तार का बिल्कुल अप तो दो स्कुल ऐसे नहीं मिलेंगे जिनमें फैसलेटीज नहीं हैं इमान दर्श बताना सर यह इन जासु में आपको क्या लगता है पंजाब के लोग आ जाएंगे मैं तो पहली बात इसको जहांशा नहीं बोलूँगा यह कमिंटमेंट है और कमिंटमेंट यह 15 लाख वाली नहीं है कि बोल करके फिर उसको बोल दे के हमारे चुनावी जुमले थे क्योंकि केजरिवाल जी ने हमेशा बोला कि अगर मैंने कुछ काम किया मैंने जो पूला पू करते हैं और बात अच्छे-दार करते हैं फिरी की करकर आम आद्यू मनके वोट लिया अच्छा पैसे को यह ईक्सष्या ने कर लगा है घिल कि तो नहीं किया कर तो आप बो देना ही पड़ेगा यहाना दिली के बिल्कुल नजधीक है जब दिल्लिए आप ने जीतीक है जब के बाद में दूसरी बार दूसरी नमबर पर हरियाना टार्गेट रहा था। इसलीभी रहा था। क्योंकि केजरिवाल साप का हरियाना से नाता भी रहा है। खास कर इसा आरजिलियसे स्रीवाणि से उनका नाता रहा है। लिकिन कोई कमाल नि दिखा पाए। नवीन जहिंद बनाये थे उस वक्त अद्यक्स वो बीच में सो गए थे जो भी था वो कहीं चले गए थे जो भी थे अभी आ रहे हैं उनका यह नहीं पता चलता वो पार्टी में है कि अपने लेवल पर काम कर रहे हैं पार्टी आपकी भिक्री भिक्री सी है शुशील गुपता आपके MPA सूट केस लेकर निकल रहे हैं उनकी सूट केस में दो गोसे होते हैं एक उगंगा जल की सीशी होती है यह आम आदू पार्टी का जंडा है उनका अपना जंडा है यह मेरे खाल में नवीन जे का व्यक्तिगत अजेंडा हो सकता है पंचाब में तो विदान सभा के चुनाव ह करेंगे एक अद्मी को निजर में है जगा जांसे आपको उमीद है कि वहां से हो सकता है कि आपका आदमी जीत कि लाए और मैं एक ही जूर बता दूँ जो लोग देख रहे हैं जो टोल पे जो चीजें चली थी जो एक साल तक आपने फ्री टोल के मजे लिए थी वाइडिया कि नहीं का था नमस्कार एकमत पोस्ट में आपका स्वागत है मैं हूं सर्वेस कुक्रा आज हमारे स्टूडियो में एक बेहत खास मेहमान है एनसजी के कमांडो रहे हैं रामेश्वर शोरान और इन दिनों आम आदमी पार्टी में हैं इनको बहुत से लोग जानते भी है औ आज एनसजी में भले ही ना हो लेकिन कमांडो तो कमांडो ही रहता है वो चाहे सेना में जब होता है डिफेंस में होता है या कहीं भी होता है या फिर जब वो छोड़ के चीजें आ जाता है तब भी वो जो कमांडो की पद्वी है जो एक लेबल है वो जाता नहीं है और इन में भी इनकी बहुत बड़ी भूमिका रही थी काफी सारे मुद्धे हैं उनसे बात करेंगे बहुत-बहुत स्वागत है पहली बार स्टुडियो में आप आ रहे हैं जय हिंद जय बार सर्वेश जी और सबसे पहले तुम्हें आपके चैनल के मादेम से बात और रखूंगा कि चैनल को लोग देखते, जो आप चोथे स्टम के बात करते हैं लोगतिंतर के, उसका काईम आपने बपने मिसाल को, तौ मैं इसके लिए इसके लिए आपको रुख बहुत-बहुत शुक्रीया और हुम है निकारिय। तो काम ने चलेगा सवाल बहुत है सर और सवाल आएंगे पूरे सबसे पहला सवाल तो यही है कि जो किसान अंदुलन के वक्त लोग थे वो भले ही आप थे अलाकि आपका बैगराउंड पहले भी पोलिटिकल रहा है जे जे पी से आपका नाता रहा है अभी आप आम आदमी प पार्टी बना दी उन लोग कह रहे थे कहते हैं मैस्पी मांग रहे हैं मैस्पी तो मिले निव सेस्पी दे के चड़ो निसाब निकल लिए वहां से सर्वेज जी मैं सबसे बड़ी बात तो यह कहूंगा कि हम और आप चाहे कोई भी हों किसी न किसी तरिके से डारेक्ट नही किसी बात करें तो मैंने अनकंडिशनल स्पोर्ट किया था उस टाइम पे और एक उमीद के साथ की युवा ने तरताव है और किसान जो परिवार की बात करते हैं चोधरी देवलाल जी का नाम लूंगा तो उनके परिवार से वंसज हैं और साइद किसानों का आम आरा जो एक हर्याना की बात करें तो उसको लेकर के उनके बीच कुछ प्लानिंग होंगे और कुछ अच्छा करेंगे लेकिन जैसे हिनोंने जैसे हिनोंने किसान आंदूलन की बात करें यानि किसानों के बात करके या उनके कानून की बात करके जब तीन काले कानून की बात हो ती तो इन है वो हमारी हमेशा से पुंजी पतियों के खिलाब रही है मैं तो शिदे सब्दों में आपके चैनल के माधिम से असेप्ट करता हूं कि हम बगत सिंग को पड़े हुए हैं बगत सिंग वाला निकलाब हमारे अंदर है अगर आज आमाधिम पार्टी से बात कर रहे हैं कि जैसे कि युवा चेहरा और एजुकेटिड जिसकी बात करते किसान परिवार्शान वाले चेहरे को तुना था क्योंकि बीजेपी को जमनापार के बात कर रहे थे और मोधी और अमित्ष्या को दोनों को रंगा बिल्ला मतलब इस तरह की लैंग्वेश करें जब उनके साथ चले ज कि लोग कहते थे खासकर बीजेपी वाले चले जाएंगे तो वो चीजें तो सच हो रही है गुर्णामसी चुड़ुनी ने पार्टी बना ली के पंजाब में एलेक्शन लडेंगे टिक्टे बातेंगे तो ये टिक्टे बातने का शोक आप तो बड़े करीब से जनते हो तो बले ही हमारे रहे हो और ठीक हमने चड़ुनी जी को बिलकुल उस चीज के लिए तवज्जव दी कि किसान चेहरा है और किसानों की लिडर्शिप की बात हो और अगर आप बात करेंगे हो कि बीजेपी वाले ऐसा बोल रहे थे बीजेपी, जेजेपी, कॉंग्रेस, आहम बीज में आपको रोक रहा हूं, आपने का सर और मैंने कहा कि आप चुड़ुनी साब को जानते भी अच्छी तरह से, इसमें कोई शक नहीं है, उन्होंने पहली प्रेस कॉंफरेंस कल की, कहते है अपनी पार्टी बन गी, SSP जैसे मैंने बताया कि MSP मांग रहे हैं, आप लो इस बात को नजायज गल्ट ना समझे, आमद नहीं जादा होगी इस बात से, उड़ता पंजाब तो पहले लोग कहते थे, फलाइंग पंजाब या कोई और पंजाब या तेज रफतार से दोड़ता, पंजाब को मतलब कहां नशे की बात क्यों की जाती है, देखे, SSP देद संद्रब में कहे रहे हो कि उन्होंने कल ऐसा बयान दिया है कि वहां पे अफेहम के खेती हो, तो मैं तो चड़ून जी को व्यक्तिकत जानता हूं, मेरी खाल में इतने नशे के करीब तो नहीं थे, लेकिन काफी टाइम से तीन-चैर महीने से में दूर हूँ, तो हो सकता है क लेकिन मैं यह बोलना चाहूंगा, अगर उन्होंने कुछ बोला है, तो मेरी खाल में यह राजनितिक भाशा नहीं, मैं इसको मर्यादित भाशा नहीं बोलूँगा, यह सरमनाग बयान, अगर किसी भी नहता करा है, क्योंकि नसे को बढ़ाना, वो हमारी फितरत नहीं हो सकत यह कहके किस से आपको पैसा बहुत बनेगा, पैसा तो फिर वही चीज होगी, नशात और नसे वाले पैसे के लिए तो काम कर रहे हैं वो, आप भी उसी पैटर्न पर आगे, नहीं बिल्कुल गलत अंदाज और गलत तरीका है, और रही बात अगर अगर अफीम की खेती करके पंजाब को या देश को यह सोचने की तरक्य करेगा पैसे से, मैं तो बोलता हूं कि आज उड़ता पंजाब जैसे आपने बोल दिया, तो यह तो उड़ता भारत हो रहा है, पूरे देश के अंदर क्या हाला तरना से के चलते, अगर ऐसा वो कुछ करे तो यह नहायती सर्मन करते हैं, तो इस मैसेज क्या जाता है, आप कमेंट करके बताएं, दूसरी बात सरी है, कि आप आम आद्मियों पार्टी के नेता होगे, केजरिवाल साब आप का आइडल होगे, तो जो दिल्ली में जो जुन जुना दिखाया था लगों का फरी का वही पंजाब में आप दि सिस्टम की लडाई लड रहे हैं, तो उन लोगों का एक अजेंडा सफस्ट हो जाता है, कि कोई भी चीज अगर किसी को बेसिक चीज उसको अगर सरकार के डूटी होने चीज और गवर्मेंट के डूटी रहती है, टेक्स लेते हैं, किस चीज के लिए लेते हैं, सरकारे जो अगर हमारी बेसिक निज जो हैं, हमारी जरूरते हैं, अगर उनको पूरा नहीं कर पारे तो किस चीज के लिए, तो इसको आप फ्री का नहीं मानी, ये एक हक है, राइट है पबलिक का, अगर ये दे रहे हैं, आप फोरुन के अंदर जाओगे बाहर विदेशों में आप यहां पare जो डे रहे हैं, फ्री के नाम पर वो सबको नि दे रहे हैं, आप एक वर्क विसेस को दे रहे हैं, वोट के चक्कर में दे रहे है, पैसा किस वान? का पैसा है एक दम से सभी को सारी चीज़ें पोसिबल नहीं आपने बता दिया कि जो चीज़ें उन देशों में एपलाई हो रही है वह हमारे यहां पे नहीं हो सकती एक दम से विद्शों सब के लिए लेकिना आपने कटेगरी बना ली कि वोट बेंक किसका जादा है यहां से लेना है बोले-बाले लोगे इनको फ्री का जासा दे दो वोट ले लो चलते बनो नहीं महिला है वह तो अमीर गर में भी और गरीब गर में भी अगर वह गाड़ी चोड़ करके बस में जाना पसंद करें दिली में तो उनको फ्री ऑफ कोस्ट बस की आतरा मील रही है अगरी जाया है क्योंकि आप तरकारिता का बिल्कुल अपना फरज अदा करें लेकिन मैं आपको एक चीज़ को एक शीज गारेंटी के साथ बोल रहा हूं बोर नहीं है आपको डो स्कूल बहुत शोब्हें झाज़ा है जैसी आप बात बोल रही है तक वहां पे ऐसा नहीं ह इमान दर्श बताना सर यह इन जासु में आपको क्या लगता है पंजाब के लोग आ जाएंगे मैं तो पहली बात इसको जहांशा नहीं बोलूंगा यह कमिंटमेंट है और कमिंटमेंट यह 15 लाख वाली नहीं है कि बोल करके फिर उसको बोल दे कि हमारे चुनावी जुमले थ है खुद को सिंबल सा दिखाते है कमीज बाहर निकालते बुर्शरुगे मैं किसी भी udah कारकार के या किसी Пार्टी कर बात नहीं थै कि रिली सकार के अनिक छो जो बुके लगेंगी जब बच्चे उसको पड़ेंगे उसको पड़ेंगे तो आप समझ सकते हो देश के अंदर क्या हुआ अपने हक लिया वाज उठाएंगे और जब आप बॉल रहे हो कि फरी के चीजे देने की लत यह चीजे लत नहीं यह बेसिक जरूरते हैं और यह टेक कर लेकिन उसको आप डोनेशन के तोर अफ दोनेशन स्विचा से होती है मेरा दिल किया तो आपको देना हिपड़ेगा आप इस बात को यह बोल सकते है कि सरकार के बोलने पर डोनेशन उसका रिजन है क्योंकि जब आपके पास एक्ट्रा पैसा थे आपको टेक्स पे करना प है इनके पास तनी गाडियां चलती उनका petrol डिजल का को ही सब्सक्राइब आपकी बात लेकिन केजरिवाल्ज अज तक क्यों चोड़ी हो तंक क्यों ने चोड़ते हो गाडियां क्यों ने चोड़ते हो तंक और चीज अग चीज़ जब आप तन्क के नाम पे ताप लाग फचाय जो भी आपके पैसा ले रहे हो वह आपकी जग जायरे है लेकिन उसके पीछे आप पता आपको एक MLA एक MP को मतलब खड़ा रखने के लिए भी उसके उपर महिने का कम से कभी 50 लाग रुपया खर्च कर रहे हैं ये लोग वो पैसा किसका वो टैक्सपेर का है अगर उसी पैसे को उसी पैसे को वहां से कट होती करके अगर आम जन्ता की सुविद्धा के लिए दिया रहा हूं सुरान साब मैं वही कह रहा हूं आम आदमियों पार्टी के केजरिवाल के MLA ने कितनी सुविद्धाइं छोड़ दी कोई बता दो बिलकुल आम आदमियों पार्टी कि अगर क्या होगी यह तो केजरिवाल जी बोलते हो रम भी चीज बोले जांच तो करवाने जांच करवाएगा कौन सेंटर गवर्मेंट किसकी एडी किसकी लगा तो कितनी बार तो यह पिछे करते हैं लेकिन मिलता क्या है पंजाब में चुना होंगे आम आदमियों पार्टी का चे कि अगर जनता को चीज पसंद है और वह अगर कोई आईसा बंदा राजनिति करना चाहरा है तो इस बारे मेरे मेरी ख्याल में अमारे को पहले का यास लगाना हमारी बेवकुफी होगी क्योंकि वह सारी की सारी चीजे पार्टी लाइन के बीच में डिसकस होती है और वही च कि सानो मजदूर या कोई जोब करने वाला बंदा है अगर वहां पर बैठ रहे हैं उन चेरों पर जहां पर डिसीजन मेकिंग पावर होती है तो सीधी सी बात है कि उन्हीं लोगों के लिए प्लान और योजनाए बनेंगी अर्याना की बात भी कर लेते हैं हर्याना दिली के तो ऍसके बाद में दूसरी बार दूसरे नंबर पर हर्याना टार्गेट रहा था वेशनी भी राहां पर लेकिन कोई कमाल नहीं दिखा पाई नवीं जैंद बनाए ते उस वक्ट अध्यक्स वो बीच में सोगे थे या जो भी था वो कहीं चले गे थे जो भी थैदे आ वहा पार्टी आपकी बिकरी बिकरी सी है शुशील गुपता आपके MP परवारुन को दिया वा था यहां उनका अलग गुट चलता है नमीन जैन का अलग गुट है कुछ और लोगों का अलग गुट है तो अरियाना में कहीं है नहीं आम आदमी पार्टी यह आप कह रहे हैं ना यह किया रहा हूं पुब्लिक की आवाज बनके कह रहा हूं जी जी मैं आपको पुब्लिक की आवाज ही शुनाना चाहूंगा लोग एक के उमीद करें कि आम आदमी पार्टी एसा विकल्प बनके आई गरी आना के अंदर क्योंकि यहां पर किसानों की दूर्दसा सब ने देख लगा लें कितना समय आपको आपको में बात बता दू दिल्ली के अंदर किसानों का जो एक सेनेरियो चेक करोग तो आपको पता चले है वहां पर मुआउजा के मिला किस तरह कि मैं आपने अर्याना की बात प्याओंगा अर्याना अमारा किर्सी परदान है इसमें कोई सकने लेकिन अरियाना तो मुस्त और यह भी आप कर ढ़ा कि सेजिट यहा है, डेकना हरो सरफ भी इस सवाल यही था, जल्स को कूज आप नहीं किम आले करना कि शुद्ध ताइब आप क्योंकि पार्टी नई नई खड़े होई तो उस टाइम पे दिल्ली के साथ साथ पूरे परदैस की निमा पूरे हिंदुस्तान की बात करूं हर जगा पर पार्टी ने एक ट्राय किया था कि हम लोग अपना कहां का अपना सिस्टम जमाश क्ते हैं यानि की पार्टी के लिए ल की सुनाओ यहां पर यहां पर अपनी बोट जबर्दस प्रजेंटेंशन देने वाली आम अधिम पार्टी और अहसास करवा देगी कि एल टाइम आगे आने पार्टी का वज़य उसकी क्योंकि आम अधिम पार्टी यह समझ चूकी है किस चीज को हम किस तरह से उ किसानों के केजरिवाल जी ने बहुत अच्छे से दिया जो एक स्पोर्ट की है और खुलके की है क्योंकि जब हम लोग स्टार्ट में बायरोड जैसे नैशनल आईवे टैन की बात करें यह इधर से बात करें जब दिल्ली के अंदर जा थे खुले जहल बनाने के लिए उफर किया गया था भारे सरकार की तरफ से तब एक बंदा वो ही थे केजरिवाल जी ने बोला था कि मैं इस चीज के लिए कभी भी तैयार नहीं हूं कि स्टेडियम के अंदर किसान को बुला ले जा और यहां पर उनको रोग दिया जाए उस दिन के बाद जब से उन्होंने कंटीनू के साथ भापोती रही हैं जिन्होंने राजनितिक तरिके से अलग लग बाशाहों में देश को चूछने का प्रदेश को लूटने का काम किया है नवीन जाहिंद पिसले कुछ दिन से वो सूट केस लेके निकल रहे हैं उनकी सूट केस में दो गुस्फे होते हैं एक उगंगाजल की क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता है तो पार्टी खड़ी होती साथ में तो यह जो गोस्ते दिखाने से गंगा जल करने से रातल पे कुछ है नहीं तो इससे लोग आपके साथ जुड़ेंगे पता नहीं वो तो नहीं जान बताएंगे दूसरी बात एक आंदोलन कारी का जो एक न करें अगर आप बोल रहें के साथ लोग आएंगे नहीं आएंगे तो लोगों को ताय करना है लिकिन ठीक है वो अपने बरेश्ट चार के खिलाप एक लड़ाई लड़ने का उनका अपना जजब पाव लड़ रहे हैं लेकिन पार्टी की तरफ से हमारे को अपना संग्टन कब संग्टन की कमी है लगता लेकिन आप की पार्डिक कियो नहीं है मतलब क्या लगता है? उनके पास आद्मी नहीं है या這種 कोई और दोड़ सकने माइशी ? सुसील गुपता जी हैं बड़ी दिन रात मशक्कत करके बहुत मेहनत करके पार्टी को इतना मजबूत करने का काम करें कि आप उनको देखोगे तो डेट नाइट वह लोग यह देखा है उनका मैंने दो मिनने में काद बर उनकी कहीं आती है किते जो दोरा कर रहे हैं हो इसार गहते हैं तो गुपता जी तो आपको रात को मिलें करनाल साइड मिरा यह है अगर वह मुमेंट भी कर रहे हैं तो पूरे परदेश के अंदर करें पूछने चाहरा था कि आम आजमी पालिटी का जो बेस था वह यह था कि आम आजमी निकल के आए और उस वक्त जब यह पालि करेश था लोगों ने पहन पहन के निकलते थे वह लगते थे मैं भी आम आदमी यह आपने स्लोगन ठीक तक दिया था उसे जुड़े भी थे लेकिन वह खत्म हो गया उसके बाद दरातल पर कुछ नजरी नहीं है सुचील गुपता जी आपने नाम ले दिया एम-पी हैं जी कि डूटी वह बखू भी नहीं मेरी खाल में चीस हिसाब से काम करें एक नॉर्मल इंसान के लिए वह इतना संबह नहीं जिस तरह से इस एज के अंदर भी भाग रहे हैं काम करें संग्टन को जोडने का मजबूत करने काम करें आपको भी कई लोग करें कर देजिए लोगे अगर कोई लगा करके घर बैठ जाए मेरी खाल में वह पार्टी के लिए वी काम ने कर चाहिए और यह वाकि आपकी शान है यह कमांडो रहे हैं और देज की सुरक्सा का जिम्मा आपके पास था जिस वक्ता अमलावा जैसे मैंने शुरूम बताए कि ताज उटल पर जो अम पड़े गा रात्तुरा शायद आप लोगों को वहले जाया गया था और वो जो अमला था उसको विफल किया गया था उस वक्त की ये शान है ये मैडल जो है ये तभी के हैं तो वो तो नहीं लेकिन मैं कह रहा था कि लोग पूछ लेते होंगे कभी ने अगर किसी का इसा कव करें लेकिन आम आदमी की पहचान अगर आम आदमी की टोपी से बन रही है तो इसमें भी कोई अधिशोक्ति नहीं है पहन चाहिए और पहनते हैं कभी-कभी कुछ ऐसा हो तो हम लोग उसको लगाते हैं और वहारे लिए सम्मान की बात क्योंकि एम उस पार्टी के लिए नह आम आदमी की लड़ाई है और उसके लिए अवारे को वी फखर मैसुस अधिशन तो रही बात इन कोवस्चनों का जवाब मेरे पास बहुत अच्छा हो तो मैं आपको बता भी दिया ये ड्रेस सिंबल से आपको ये जजने करना कि ये पार्टी के लिए है और नहीं आपको पार्टी के लिए कर काम करने के बात आती है तो उसकी जो कारिये सहली या काम करने का डंगा या उसका जजबा है मेरे खाल में उस चीज से उसको आप पकड़ पाएंगे पार्टी के लिए क्या कर रहा है आप पार्टी की टोपी लगा और पार्टी को बरबाद करने का काम क करते हैं तो वो किसी काम का नहीं है आपके अंदर की जो मंजबूत करने का कमडेट उना है पंचाब में चलो विदान सभा के चुनाव होंगे उसमें आपकी पार्टी जो भी करें लोग देखेंगे अर्याना की बात करें तो यहां भी मुनस्पल चुनाव होने हैं नगर परि तरी के आसपास यह रहेंगी आपकी पार्टी ने बिलान किया कि हम चेर्मेन के चुनाव लडाएंगे सिंबल लडाएंगे एक अपनी को निजर में है जगा जहांसे आपको उमीद है कि वहां से ओसक्ता है कि आपका आजमी जीत की निकलाए देखें उमीद हर जगे से हैं क काम करेंगा वही पार्टी का हुगा रही बात की अभी कहां तक उमीद है तो हमने काफी सारी सीटों पर अपने कैंडिडेट भी गोशित के लियां की दो सीटे तो अब मैं मेरे अगर जोन की बात करूं तो यहां से हम लोगों ने आम आदिम पार्टी की हासी की बात आपने लिए जो बिक्ति हें यह आम अदनी पार्टी के ईसे लोग कारी करता हो संग्णनों लिया या कहीं से लेके आई यह ऐसे नषे अगर मैं करूं तो यहां पी इतना तो हैन्की एक करोड का ने क्षोछी पीच में इस बिर अखिसी आदमी को निकाले क्योंकि जो भी लोग आएंगे वो यह तो कहीं से बीजपी से होगा गॉंगरेश से होगा जजब्पा से नगी और सकता किसे बुड़ क्योंकि पार्टी अचाए अदमी नहीं है अदमि के साथ पार्टी है कोई पार्टी किसी की बंदवानिय कोई पार्टी का कि अगर आप को किसी पार्टी के साथ काम करने में दिकते आ रही हैं दिकते मीन्स तब कि आप कि जो अल्व tool by कर चाहरें कि हम जमीन के स्भीण के कारण मिलेंगे और तोपी पहने से मिलेंगे और प्रभाइजना हो और अजनदा किस ही पाटिया कोई उठा रहा वह उनके पहतान होती है लेकिन व्यक्तिविसे इसका एगर बात करें हमने जो भी लोग या जो भी साथियों को एप्रिसीट कर आया आगे ल सब्सक्राइब करें जिए सर्फ साथ हमारे चार तरफ हर रोज की निटकी में दिखते एं तो उन्हें के बीच के साथ थी को उन्हें कि लडाई लडने के लिए तैयार करने का काम आम आजमें पार्टी कर रहे हैं यह थे राम शुराण और नसजी के कमांडो रहे हैं इस वक् आपकिसे करें और आपको को लगदा है कि आम हाद मीं पार्टी हर्यादा में हैं उस मुझा में अ जाइनल राफ झाल झाल